हेलो बच्चों, माई सेल्फ रघुराज सिंह। आज काइनेमेटिक ग्राफ का लेक्चर नंबर फोर स्टार्ट करेंगे। आज इस लेक्चर को थोड़ा सा मैंने पहले छोटा रखा है। जो पोजीशन टाइम ग्राफ मैंने आपके कॉन्सेप्ट क्लियर कर दिए थे, फिलहाल मैं उसी के बेसिक क्वेश्चंस आपको इसमें कराता हूँ। कुछ कॉन्सेप्ट ऐसे होते हैं बच्चों जो क्वेश्चंस के थ्रू ही आपको समझाए जा सकते हैं। तो अभी इस लेक्चर को हम पोजीशन टाइम ग्राफ के क्वेश्चंस के साथ ही ख़त्म करेंगे और आज ही फिर आपके लिए अगला लेक्चर भी प्रोड्यूस कर देंगे। ओके, चलिए हेडिंग लगा लीजिए काइनेमेटिक graphs lecture फोर। ठीक है, हटाएं। चलिए क्वेश्चन ये रहा आपके पर्दे पर पहला। ठीक है, at what point is the velocity maximum. तो दो ग्राफ दिए हुए हैं, बहुत छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं और यही एग्जाम में आते हैं। दो ग्राफ आपके दिए हुए हैं, एक मैंने दिया हुआ है एक्स टी ग्राफ और एक दिया टी एक्स ग्राफ, मतलब टाइम को इधर कर दिया और एक्स को इधर कर दिया है। तो इतनी सी बात में बच्चों को कन्फ्यूजन आ जाता है। और वेलोसिटी मैक्सिमम पूछी है, तो बताइए वेलोसिटी क्या बताई थी मैंने, वेलोसिटी क्या होती है बताइए, वी होती है D X by D T. तो अगर एक्स टी ग्राफ दिया हुआ है तो उसमें एक्स टी, उसमें टेंजेंट का स्लोप क्या देगा, वेलोसिटी। तो ये तो एक्स टी ग्राफ ही दिया है। अच्छा, जहाँ पे स्लोप ज़्यादा होगा, जहाँ पे स्लोप ज़्यादा होगा, जहाँ पे D X by D T ज़्यादा होगा, वहीं पर तो वेलोसिटी ज़्यादा होगी। अब तीनों पॉइंट पर स्लोप डाल के देख लो जरा, देखो यहाँ पे तो ये स्लोप आएगा, यहाँ पे स्लोप ये आएगा, और स्लोप का मतलब क्या बताता है, चढ़ाई। अब बताइए लाइन ए से बी और सी जाने पर बताइए कैसी होती जा रही है, क्या वर्टिकल से हॉरिजॉन्टल हो रही है? देखिए यहाँ पर वर्टिकल, फिर हॉरिजॉन्टल, फिर हॉरिजॉन्टल, मतलब हॉरिजॉन्टल हुई नहीं, हॉरिजॉन्टल की तरफ मुड़ रही है। इसका मतलब चढ़ाई घटती जा रही है। भाई आपसे कहा जाए कि इस लाइन पे चढ़ो, चढ़ना है, और एक इस पे चढ़े, तो जो लाइन ज़्यादा वर्टिकल होगी उस पर चढ़ना कठिन होगा, और जो लाइन कम वर्टिकल होगी या ज़्यादा हॉरिजॉन्टल होगी वो लाइन पर चढ़ना आसान होगा, तो उसका स्लोप क्या होता है, कम होता है। तो ऑब्वियसली वेलोसिटी सबसे ज़्यादा ए पॉइंट पर होगी इस ग्राफ में, तो V A greater than V B greater than V C हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से हो जाएगा। अब इसमें आ जाओ जरा, इसमें क्या होगा बताइए। अब ये उल्टा ग्राफ है तो स्लोप का जस्ट उल्टा कर दो। अगर इसमें लिखना चाहो तो देखिए इसमें क्या होगा, स्लोप जो होगा ध्यान से देखना, जो स्लोप होगा यहाँ लिख देता हूँ, चलो यहीं लिख देता हूँ, स्लोप होगा D T by D X. तो इसको वेलोसिटी से क्या रिलेशन होगा, वन अपॉन स्लोप लिख दूँ मैं इसको अगर, तो ये हो जाएगा one upon D X by D T. बिल्कुल सही है, सही है कि नहीं सही है? तो इसमें क्या होगा, जिस जिस पॉइंट पर स्लोप ज़्यादा होगा वहाँ वेलोसिटी कम होगी। यार बड़ा आसान है, लेकिन यह है कि बच्चे इतने में चूक जाते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए स्लोप ये आ जाएगा, यहाँ पे स्लोप ये आ जाएगा, यहाँ पे स्लोप ये आ जाएगा। अब सबसे ज़्यादा स्लोप ए पर है, तो सबसे ज़्यादा स्लोप ए पर है तो यहाँ पर वेलोसिटी सबसे कम होगी। तो एक तरह से क्या हो गया, velocity, velocity proportional to one upon slope, ठीक, velocity proportional to one upon slope, जहां पर स्लोप ज़्यादा वहां पर वेलोसिटी कम। तो ठीक, तो बताइए सबसे ज़्यादा वेलोसिटी कहां पर होगी, सी पर होगी, फिर कहां पर होगी, बी पर होगी, फिर कहां पर होगी, ए पर होगी। ठीक, तो ए की वेलोसिटी सबसे कम होगी क्योंकि यहाँ का स्लोप सबसे ज़्यादा है, क्योंकि ग्राफ है टी एक्स, जानबूझ के उल्टा किया गया है, इतने में ही कमज़ोर बच्चों की ऐसी की तैसी हो जाती है, इसलिए एग्जामिनर जरा सी बात पूछ लेता है। हटाएं, चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन ये है कि determine the sign of velocity and acceleration for the following plot. आपको सभी पॉइंट्स पर एक्सीलरेशन और वेलोसिटी का साइन बताना है। बहुत बेहतरीन सवाल, मजा आ जाएगा आपको करने का। चलिए पॉज करके ट्राई करो, समझाते हैं आपको। Determine the sign of velocity and acceleration for the following plot. ये पॉइंट दिखाए गए, इन्हीं पॉइंट्स पर आपको डिस्कस करना है। पॉज करके जरा स्क्रीनशॉट ले लो और क्वेश्चन पहले ट्राई कर लो। इसका कंसेप्ट समझाएं आपको। चलिए पहले वेलोसिटी समझाते हैं। देखिए आपको वेलोसिटी के बारे में हमने ये बताया था, पहले जरा सुन लो, कुछ बातें आपको रिमाइंड कराते हैं कि अगर स्लोप पॉजिटिव है, एक्स टी ग्राफ ही दिया हुआ है, तो अगर स्लोप पॉजिटिव है, अगर स्लोप पॉजिटिव है तो वेलोसिटी क्या होती है, पॉजिटिव होती है। और अगर स्लोप नेगेटिव है, जैसे ग्राफ मान लीजिए ये है, तो यहाँ पे स्लोप नेगेटिव है, तो इस पॉइंट पर वेलोसिटी क्या होगी, नेगेटिव होगी। और जहाँ स्लोप जीरो है, एकदम आसान है, सब पढ़ा दिया आपको। जहाँ पे स्लोप जीरो है, जैसे इसका स्लोप इस पॉइंट पर क्या है, जीरो है, तो यहाँ पर वेलोसिटी क्या होगी, जीरो होगी, क्योंकि D x by D T यहाँ पे बताइए क्या आएगा, D x by D T आएगा जीरो। ठीक है, तो जहाँ अगर वेलोसिटी के साइन की बात करो तो जहाँ स्लोप नेगेटिव है वहाँ पे वेलोसिटी नेगेटिव है, और नेगेटिव वेलोसिटी का मतलब मैंने ये लिया था कि इस पॉइंट पर पार्टिकल मूविंग टुवर्ड्स लेफ्ट, इस पॉइंट पर पार्टिकल मूविंग टुवर्ड्स राइट, और यहाँ पर रेस्ट में होगा, कहीं मूव नहीं कर रहा होगा। तो चलो पहले हम वेलोसिटी का साइन आपको सब जगह बता देते हैं एकदम आसानी से, ऐसे ही किया जाता है यार प्लीज़। सबसे पहले हम वेलोसिटी का साइन डिस्कस कर देते हैं। तो साइन ऑफ वेलोसिटी, Sign of velocity. आराम आराम से देख लीजिए। तो बताइए किस पॉइंट पर स्लोप पॉजिटिव है, बताइए इसे ए पॉइंट, इस ग्राफ को मैं इधर बना लेता हूं या बैक में चले जाए, चलो बैक में चले जाते हैं। वेलोसिटी का साइन देखना है आपको, वेलोसिटी का साइन देखना है। ये ग्राफ था। अब देखिए किसी भी पॉइंट पे, जैसे ए पे देख लो, या मान लो ए पॉइंट है, तो बताइए यहाँ पे टेंजेंट का स्लोप कैसा है, यहाँ पे बताइए टेंजेंट का स्लोप कैसा है। ए पॉइंट था ये, तो टेंजेंट का स्लोप देखिए पॉजिटिव है। बी पॉइंट यहाँ मान लीजिए, बी पॉइंट पे भी टेंजेंट का स्लोप बताइए कैसा है, पॉजिटिव है। और मान लो यहाँ पे सी पॉइंट है, ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया, यहाँ पे स्लोप ये है, देखिए अपने आप बता दोगे। यहाँ पे ये पॉइंट है, टेंजेंट का स्लोप नेगेटिव हो गया, यहाँ पर भी टेंजेंट का स्लोप नेगेटिव हो गया। तो बताइए ए बी सी डी और मान लो ये ई है, तो अब खुद बता दीजिए किस पॉइंट पर वेलोसिटी का क्या डायरेक्शन है। तो बताइए at A, at A, at A comma B, बताइए d x by d t is positive, इसका मतलब velocity is positive, velocity is positive, velocity positive का मतलब particle is moving, particle is moving along positive x axis. ठीक है बच्चों, ठीक। सी पर स्लोप पॉजिटिव जीरो है, at point C, at point C बताइए सी पर क्या slope, at point C d x by d t क्या है बच्चों, जीरो है, और स्लोप जीरो है तो मतलब वेलोसिटी क्या होगी, जीरो होगी। सी पर वेलोसिटी जीरो होगी। और डी और ई पर स्लोप नेगेटिव है, तो यहाँ पे लिख दीजिए at point D and E, ठीक, डी और ई पर बताइए d x by d t क्या है, इज नेगेटिव, ये सब जानते हैं क्योंकि इसका ऑब्ट्यूस एंगल बनेगा, स्लोप एंगल ये होता है, slope is negative, slope negative है तो इसका मतलब उस टाइम पर या उस पॉइंट पर particle is moving along negative x axis, तो इसका मतलब particle is moving, Particle is moving along negative x axis, particle along the negative x axis move करेगा, ठीक है, particle along the negative x axis move करेगा, ठीक। अब आपको दिखाते हैं कि एक्स टी ग्राफ से एक्सीलरेशन का साइन कैसे डिस्कस करते हैं। इतना क्लियर है, एक्सीलरेशन का साइन कैसे डिस्कस करते हैं, समझा आपको? चलिए हटाएं इसको, पॉज करके उतार लीजिए, बेहतरीन कॉन्सेप्ट है, हटाएं, ठीक, लिख लीजिए कॉन्सेप्ट, लिख लीजिए इसको आप, कॉन्सेप्ट how to find, बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, how to find sign of acceleration from given X T graph. मजा आ जाएगा आपको, जरा देखिए, how to find sign of acceleration from given X T graph, सब समझ में आ जाएगा। देखिए जरा, जैसे ये है टी एक्स, जैसे मान लो ग्राफ, मान लो ये, यही ग्राफ सब होंगे, या तो ये होगा या ये होगा या ये होगा, ठीक है, ये सब आपको समझना आता है। तो इसमें तो बताइए, इसमें d x by d t constant है, स्लोप कांस्टेंट है, तो इसमें तो एक्सीलरेशन जीरो होता था, पढ़ा चुका हूँ मैं। अच्छा, इसको वन कह दो, इसको टू कह दो, इसको थ्री कह दो। अच्छा, टू में देखिए स्लोप लगातार बढ़ता जा रहा है, देखिए यहाँ पर स्लोप ऐसे लगातार बढ़ता जा रहा है, तो स्लोप लगातार बढ़ रहा है तो इसका मतलब वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड लगातार बढ़ता जा रहा है, तो इसका मतलब एक्सीलरेशन और वेलोसिटी का डायरेक्शन क्या होगा, पॉजिटिव होगा। तो ये तो केस है एक्सीलरेशन का, ठीक। तो इस ग्राफ के लिए आप किसी भी समय फोटो बनाएंगे तो ये बनाएंगे कि अगर पार्टिकल इधर मूव कर रहा होगा मान लीजिए, तो ए भी इधर होगा, दोनों का डायरेक्शन सेम होगा, और इसी को जनरली पॉजिटिव कह देते हैं, ठीक है। अब देखिए इसके लिए ज़रा बात कर लेते हैं, इसमें क्या होगा बताइए, रिटार्डेशन का केस है, क्योंकि इसका स्लोप लगातार कम हो रहा है और स्लोप लगातार कम हो रहा है तो d x by d t लगातार कम हो रहा है, मतलब वेलोसिटी लगातार कम हो रही है, तो केस ऑफ रिटार्डेशन। इसका मतलब यह है कि पार्टिकल इधर मूव कर रहा है और ए इसका इधर है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। अब इसमें बच्चों को एक कन्फ्यूजन आता है कि सर इसमें से पॉजिटिव किसको लें और नेगेटिव किसको लें, तो यार यहाँ पर कोई कन्फ्यूजन नहीं है। सबसे पहले तो ये नेगेटिव हो सकता है, ये भी, ये पॉजिटिव भी हो सकता है, ऐसा हो सकता है, ये तो डिपेंड करता है कि हमने कौन सा डायरेक्शन पॉजिटिव लिया है। पर फिर भी अगर कोई भी डायरेक्शन नहीं दिया और ऐसे सीधे सीधे पूछ ले तो इसको जनरली पॉजिटिव कह देते हैं। जब कुछ नहीं दिया है तो कहने का मतलब एक्सीलरेशन को पॉजिटिव कह देते हैं और रिटार्डेशन को नेगेटिव, उसमें कोई ऐसा मुद्दा नहीं है।
भाई या तो आपने डायरेक्शन लिया है तो वो तो मैंने थ्योरी में पढ़ाया था अलग से, लेकिन कुछ नहीं दिया है तो उसको पॉजिटिव कह देते हैं, इसको नेगेटिव कह देते हैं। अब देखिए दिक्कत कहाँ आती है, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है। दिक्कत इस तरह के ग्राफ में आएगी, देखिए अभी बता रहे हैं, देखो इसमें मान लो ग्राफ दो तरह के आपको मिलेंगे एक्सटी ग्राफ, और बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है। एक एक्सटी ग्राफ मिलेगा कॉनकेव डाउन और एक एक्सटी ग्राफ मिलेगा आपको कॉनकेव अप। ये यही यही एग्जाम में आता है और यही डिस्कस करना होता है। ये तो ये है कॉनकेव डाउन और ये है कॉनकेव अप। इसमें एक्सीलरेशन का डायरेक्शन डिस्कस करना होता है। तो देखिए यहाँ पर हुआ क्या, ध्यान से सुनना, आपको मजा आ जाएगा। इस पॉइंट पर वेलोसिटी जीरो है, यहाँ पर d x by d t zero है। इस पॉइंट पर वेलोसिटी पॉजिटिव है, यहाँ पर d x by d t positive है और यहाँ पर d x by d t negative है। ध्यान से सुनना आराम आराम से, ठीक है। यहाँ पर आ जाइए, इसी तरीके से तीनों पॉइंट पे देख लीजिए। यहाँ पे देखोगे टेंजेंट का स्लोप तो ये आएगा, तो यहाँ पे d x by d t negative है, यहाँ पे d x by d t positive है, सॉरी जीरो है, और यहाँ पे स्लोप इसका टेंजेंट का d x by d t positive है। क्लियर है? अब जैसे मैं दोनों के लिए आपको पिक्टोरियल व्यू बनाता हूँ, पार्टिकल तो सबको पता है स्ट्रेट लाइन मोशन ही कर रहा है। अब देखिए इसमें क्या हुआ होगा, यहाँ पे पॉजिटिव है, इसका मतलब कोई भी पॉइंट ले लो, कहीं भी ले लो, जैसे यहाँ ले लिया हमने। अब यहाँ पर पार्टिकल देखिए ये ले लीजिए, इधर मूव कर रहा होगा राइट में, क्योंकि वेलोसिटी पॉजिटिव है तो राइट को जा रहा है। अब राइट को जाते जाते जैसे इसको मैं ए पॉइंट कह दूँ, इसको मैं बी कह दूँ, इसको मैं सी कह दूँ, फिर जाते जाते देखिए एक जगह वेलोसिटी जीरो ही होगी, क्योंकि पार्टिकल की वेलोसिटी पॉजिटिव से नेगेटिव हो रही है, तो इसका मतलब पार्टिकल ने डायरेक्शन ऑफ मोशन बदला, ये हुआ हुआ हंड्रेड परसेंट समझ लेना। तो मान लो ये पॉइंट ए ले लेते हैं हम, इसको बी ले लेते हैं, यहाँ पर वेलोसिटी क्या हो गई एक मोमेंट के लिए जीरो, और फिर पार्टिकल अपना यहाँ आ गया, इसको सी ले लो और फिर वेलोसिटी इसकी इधर है। तो खुद बताइए अगर पार्टिकल इधर मूव कर रहा और ऐसे हो गया तो सर्टेनली यार ए इधर ही तो रहा होगा, खुद बता दीजिए यार भाई ए इधर होगा तभी तो इसको रिटार्डेशन देगा, वेलोसिटी को जीरो करेगा, फिर इधर बढ़ाएगा, क्योंकि यहाँ पे तो स्लोप लगातार बढ़ ही रहा है और यहाँ पे स्लोप लगातार घट रहा है, तो पहले वेलोसिटी घटेगी और इसके बाद वेलोसिटी लगातार बढ़ेगी, कुछ है ही नहीं। तो ये एक्सीलरेशन नेगेटिव हुआ क्योंकि नेगेटिव एक्स एक्सिस वाला नेगेटिव मान लिया। हाँ अब ये मत कहना सर यहाँ से यहाँ तक तो ये रिटार्डेशन है, ये ये एक्सीलरेशन है, नहीं यार एक्सीलरेशन और रिटार्डेशन पॉजिटिव नेगेटिव नहीं होते हैं, वेक्टर नेगेटिव पॉजिटिव होते हैं। और मैंने आपको बता दिया है कि एक डायरेक्शन पॉजिटिव ली जाती है तो एक डायरेक्शन नेगेटिव। तो अगर मैंने पॉजिटिव एक्स एक्सिस को पॉजिटिव ले लिया है तो राइट वाला एक्सीलरेशन पॉजिटिव होगा और लेफ्ट वाला नेगेटिव होगा, तो इसको मैं नेगेटिव मानूंगा। अब इसमें आ जाओ, इसमें देखिए, इसमें क्या देखिए, यहाँ पे वेलोसिटी नेगेटिव है, ध्यान से सुनना, इसका मतलब पार्टिकल इधर मूव कर रहा होगा, इसको भी कुछ कह दो पी क्यू आर कह दो आप इसको। तो यहाँ पे पी मान लीजिए, पार्टिकल इधर मूव कर रहा है बड़े आराम से। देखो इससे ये बनाने में बच्चों को दर्द होता है, पर ये यार स्ट्रेट लाइन मोशन के लिए बना रहे हैं, सोच के बनाइए कि यहाँ वेलोसिटी नेगेटिव है। आप कहीं भी बना लो, जैसे यहीं बना लो तो पार्टिकल लेफ्ट में जा रहा होगा और यहाँ पॉजिटिव है, तो इसका मतलब ऐसे घूम के ये चला गया, कुछ है ही नहीं इसमें, सोचने की बात है केवल, कहीं भी बना लो, ये सब ऐसी कोई बात थोड़ी ना होती है। तो चलिए, इसका मतलब पार्टिकल ऐसे घूम के ऐसे चला गया, क्लियर हुआ। तो यहाँ पे पी, यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये क्यू पी क्यू आ जाएगा, और यहाँ पर आर हुआ हुआ, यहाँ पे वेलोसिटी पॉजिटिव है। हाँ, राइट वाले डायरेक्शन को क्या मान लिया मैंने, पॉजिटिव मान लिया, और राइट वाला पॉजिटिव ले लिया तो लेफ्ट वाला अपने आप नेगेटिव हो गया। तो ये वेलोसिटी नेगेटिव है और ये, ये यहाँ पे क्या हुई, वेलोसिटी जीरो हो गई, ठीक। तो अब बताइए पार्टिकल इधर जा रहा है और फिर वेलोसिटी जीरो हुई है, तो ए को सौ परसेंट इधर लगना पड़ेगा, ए को इधर। और वैसे भी देख लीजिए पी से क्यू में स्लोप देखिए लगातार क्या हो रहा है, कम हो रहा है, तो वेलोसिटी लगातार घटेगी तो ये डिक्रीजिंग होगी। और उसके बाद जीरो के देखो फिर स्लोप लगातार बढ़ता जा रहा है, फिर स्लोप बढ़ता जा रहा है, तो वी लगातार बढ़ेगा, तो ए इधर होगा। तो बताइए ये ए तो क्या हो गया, नेगेटिव हो गया, और ये क्या हो गया, पॉजिटिव हो गया। तो ये इस ग्राफ में, इसमें पी क्यू आर में एक्सीलेशन पॉजिटिव लेंगे और इसमें इफेक्ट जो होता है ए क्या लेंगे, नेगेटिव लेंगे। उतार लीजिए, अभी मैं और अच्छे से लिखा देता हूँ स्टेटमेंट को। क्लियर हो गई बात। इसको यार जिनको समझ में नहीं आया हो वो अपना वापस जाके प्लीज दोबारा देख लेना, बहुत ही बेहतरीन है यार। केवल आपको ये बताना है कि ये ग्राफ है तो पार्टिकल ये जाके ये आया होगा तो ए इधर रहा होगा, अगर ये ग्राफ है तो पार्टिकल ये जाके ये गया होगा तो ए इधर रहा होगा। उसी से हमने डिसाइड कर लिया कि एक्सीलेशन पॉजिटिव कौन सा लेना है और नेगेटिव कौन सा लेना है। अभी एक दो और बना देते हैं, अभी क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर आखिरी में मैं ये लिखाऊंगा कि अगर एक्सटी ग्राफ कॉनकेव डाउन होता है, कॉनकेव डाउन, तो एक्सीलेशन नेगेटिव होता है, और अगर एक्सटी ग्राफ कॉनकेव अप होता है तो एक्सीलरेशन पॉजिटिव होता है। ये बात याद कराऊंगा, मैं लिखाऊंगा, माइंड सेट कर लीजिए अभी आपसे। इसको इतना समझा के माइंड सेट कर लिया जाता है। हालांकि मौके पे निकालने में भी देर नहीं लगती है, मौके पे भी कोई देर नहीं लगती है। और देखिए एक एग्जाम्पल और दे देते हैं इसमें, हटाएं इसको। देखिए अब कोई भी ले लो आप, जैसे मान लीजिए हमने ये ले लिया, चलो ये ले लिया इस बार, ठीक है। अब हमें एक्सीलेशन का साइन डिस्कस करना है, ठीक है। तो जैसे मान लो ये ए, ये बी, ये सी। अब ए से बी से सी तो क्या है, ठीक है, कॉनकेव अप है और सी डी मान लो ई है, ये कॉनकेव डाउन है। अभी जरा समझा देते हैं, जैसे ए बी सी देख लो आप, ए बी सी देख लो, खुद देख लेना। अब ए पे देखना जरा, ये एक्स टी ग्राफ ही है, ठीक है, एक्स टी ग्राफ अब क्लियर हो जाएगा। देखो ए, ए पे स्लोप देखिए, ए पे स्लोप नेगेटिव, बी पे स्लोप जीरो और सी पे स्लोप पॉजिटिव। सी पे स्लोप क्या है, पॉजिटिव है, ठीक है। तो इसका मतलब यहाँ पर देखिए ये तो स्लोप नेगेटिव है, ये स्लोप क्या है, पॉजिटिव है, और ये स्लोप क्या है, जीरो। तो इसका मतलब वेलोसिटी यहाँ नेगेटिव, यहाँ पर ए पर वेलोसिटी नेगेटिव, बी पर जीरो और सी पर पॉजिटिव, यही तो हुआ। तो आप इसको बना लीजिए फॉर ए बी सी, कुछ है ही नहीं भैया, कुछ है ही नहीं। तो आपको ए पर वेलोसिटी को नेगेटिव दिखाना है। नेगेटिव का मतलब किधर मूव कराओगे, खुद पूछो, along the negative X axis, तो along the negative axis move करा दो इधर। और बी पे जीरो करना है तो इसका मतलब ऐसे जाके ऐसे लौटेगा, तो यहाँ पे क्या हो गई होगी, जीरो हो गई होगी, बी ए हो गया, ए हो गया और सी हो गया। अब बताइए अगर ये केस है, खुद बता दिए ये केस है, यहाँ पर वेलोसिटी जीरो, तो ए को किधर होना पड़ेगा, ये होना पड़ेगा इधर। तो ए क्या हो गया बताइए, पॉजिटिव हो गया। तो यही तो बताया, कॉनकेव अप तो पॉजिटिव, कॉनकेव डाउन तो नेगेटिव। अभी प्रूव कर देते हैं, देखिए सी पर वेलोसिटी पॉजिटिव और बताइए डी पर वेलोसिटी जीरो, यहाँ यहाँ ले लेना, यहाँ पर D X by D T क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और यहाँ पे बताइए वेलोसिटी क्या है, पॉजिटिव है, तो यहाँ पे D X by D T क्या है, पॉजिटिव, यहाँ पे D X by D T positive. कितना आसान हो गया बताइए, D X by D T positive. तो अगर मैं आप ग्राफ बनाऊं बी डी ई का, बी डी ई का, तो बताइए यहाँ पे वेलोसिटी पॉजिटिव, इसका मतलब इस मोमेंट पर राइट को मूव कर रहा होगा, तो आप ये बना देंगे राइट को, सी पर राइट को जा रहा हो, वैसे जा ही रहा था राइट को, और फिर डी पे जीरो हुआ है तो ऐसे जाके ऐसे, डी पे जीरो हो गया, यहाँ पे वेलोसिटी जीरो, और फिर ये ई पे आके फिर वेलोसिटी पॉजिटिव हो गई, ठीक। तो अब बताइए ए किधर रहा होगा, हंड्रेड परसेंट इधर रहा होगा ये, तो ए क्या हो गया, नेगेटिव हो गया। तो अब ये वाला डायरेक्शन जो ले लेते हैं वो पॉजिटिव ले लेते हैं, तो ये अपने आप क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। तो एक्सीलरेशन बताइए ए बी सी में क्या रहा होगा, ए बी सी में क्या रहा है बताइए, पॉजिटिव रहा है, और फिर सी डी ई में जो सेंस रहा है वो क्या रहा है, नेगेटिव रहा है, ठीक, एक्सीलरेशन नेगेटिव रहा है। क्लियर हो गया। तो अब आपको इसको स्टेटमेंट में लिख लीजिए कि एक्सटी ग्राफ कॉनकेव अप तो एक्सीलरेशन पॉजिटिव, कॉनकेव डाउन तो एक्सीलरेशन नेगेटिव। लिखा दें, चलिए लिख लीजिए, लिख लीजिए।
If if X T graph, if X T graph is concave up, अगर x T graph concave up होगा तो फिर acceleration is positive. If X T graph is concave down, और अगर ये कॉनकेव डाउन होगा तो एक्सीलरेशन इज नेगेटिव, तो फिर एक्सीलरेशन क्या हो जाएगा बच्चों, नेगेटिव हो जाएगा। ठीक है, बेहतरीन कॉन्सेप्ट था, मैंने क्लियर कर दिया। ये कॉन्सेप्ट क्वेश्चंस में ही क्लियर किए जा सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अब बता दिए इसमें आराम से वेलोसिटी का डायरेक्शन डिसाइड कर दिया था, ठीक है। अब बताइए ये कैसा ग्राफ है, कॉनकेव डाउन, ये कैसा है, कॉनकेव डाउन, कॉनकेव डाउन है। कॉनकेव डाउन का मतलब बताइए एक्सीलरेशन क्या हो गया, acceleration is negative, acceleration is negative. तो एक्सीलरेशन का साइन नेगेटिव होगा मतलब वो लेफ्ट की तरफ होगा। वैसे भी समझ में आ जाता है, देखिए ए पे स्लोप पॉजिटिव, बी पे स्लोप पॉजिटिव, सी पे जीरो, डी पे नेगेटिव, ई पे नेगेटिव। इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर पॉजिटिव है तो पार्टिकल राइट को जा रहा होगा, राइट को जाके ये, ये लौटा है, ये लौटा है, ये लौटा है, यहाँ पे कहीं ए रहा होगा, फिर यहाँ कहीं बी रहा होगा, यहाँ कहीं क्या हो गया होगा, ये सी हो गया होगा, यहाँ कहीं क्या रहा होगा, डी रहा होगा, यहाँ कहीं क्या रहा होगा, ई रहा होगा। वो सब क्लियर है आपको। अब देखिए ए इसमें इधर रहा होगा, तो ये डायरेक्शन आपने पॉजिटिव ले ली, तो ए तो नेगेटिव हो गया, तो ए की जो वेलोसिटी होगी वी ए, ये पॉजिटिव होगी, ये वी भी क्या पॉजिटिव होगी, यहाँ पे तो वी सी है क्या, जीरो ही है। इधर वेलोसिटी क्या होगी, वी डी की नेगेटिव होगी, वी ई की भी क्या होगी, नेगेटिव होगी। बस कितना आसान है। आपको ये बताना था कि ये ग्राफ है तो पार्टिकल ऐसे जाके ऐसे आया हुआ, एक एक बात क्रिस्टल क्लियर है, ठीक है, कुछ है नहीं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी अच्छा सवाल है, बड़े आराम से क्लियर हो जाएगा। For the given X T graph, ये एक्स टी ग्राफ दिया हुआ है, at which of the point P Q R S is the velocity is positive. बताइए वेलोसिटी कहाँ कहाँ पॉजिटिव होगी, जहाँ जहाँ स्लोप पॉजिटिव होगा। एक तो यहाँ स्लोप पॉजिटिव है, यहाँ स्लोप जीरो है, यहाँ पे स्लोप नेगेटिव है, यहाँ पे स्लोप जीरो है। तो बताइए वी पी क्या हो जाएगा, बताइए बच्चों, वी पी पॉजिटिव हो गया, वी आर क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, V Q equal to V S equal to zero हो जाएगा। पहले का ऑप्शन नहीं हो गया, बड़ा आसान। At which of the points P Q R S is the velocity is positive, तो पॉजिटिव का आंसर क्या आ जाएगा इसका बताइए, वी पी आ जाएगा, कुछ है ही नहीं, कुछ है ही नहीं।
कुछ है ही नहीं। At which point is the velocity negative? Negative का है, आर पे नेगेटिव है तो इसका आंसर नेगेटिव आर हो गया, इसका आंसर क्या हो गया, आर हो गया। At which point is the velocity zero, इसका आंसर क्या आ जाएगा बताइए अपने आप, क्यू एंड एस। ये क्वेश्चन होते हैं एग्जाम में। At which point is the acceleration positive, acceleration किस पर पॉजिटिव होगा? देखिए ये क्या है, कॉनकेव डाउन, ये कॉनकेव डाउन, ये कॉनकेव डाउन है तो एक्सीलरेशन किधर रहा होगा, या इसको सोच लीजिए या पॉजिटिव तो पार्टिकल राइट को जा रहा होगा, ऐसे जाके ऐसे लौटा होगा तो ए इधर रहा होगा। और ये क्या कॉनकेव अप, तो एस पर बताइए इस, इसमें क्या रहा होगा बताइए, एक्सीलरेशन पॉजिटिव रहा होगा तो एस पर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव आ जाएगा, एस, इसका आंसर एस हो जाएगा। या एक इंटरवल में पॉजिटिव होगा तो आप ऐसे कह सकते हैं कि आप ऐसे कह सकते हैं कि पार्टिकल जब पी क्यू आर में मूव कर रहा होगा तो ए क्या होगा, नेगेटिव, और क्यू आर एस में मूव कर रहा होगा तो पॉजिटिव रहा होगा। ठीक, वो नेगेटिव बता दिया। At each point state whether speed is increasing, decreasing और नॉट चेंजिंग। तो इसके लिए क्या देखना होगा बताइए, स्पीड कहाँ पर बढ़ेगी, जहाँ एक्सीलेशन का केस होगा वहाँ बढ़ेगी, रिटार्डेशन का केस होगा वहाँ घटेगी। बताइए क्या हो रहा है, खुद ही बता दोगे। अब बताइए पी पर बताइए, पी के बाद देखिए जैसे ऊपर जा रहे हो स्लोप लगातार घट रहा है, इसका मतलब वीपी क्या कर रही होगी, डिक्रीज, या उसका पूरा ग्राफ बना दें, देखो पूरा बना लो आप, पूरा मोशन ही डिस्कस कर लो। जैसे ये पी क्यू आर एस है, ठीक है, तो देखो ऐसे पॉजिटिव था जीरो हुआ, ऐसे करके ऐसे गया होगा पार्टिकल, ठीक। तो आर पे आप आ गए, आर से फिर नेगेटिव निकल गए, फिर ये जीरो, ये है एक्चुअली, ठीक, ये है। अब देखिए ये पॉइंट पी है, ये पॉइंट क्यू रहा होगा, ये पॉइंट आर, ये पॉइंट एस, ये चार ही पॉइंट थे। तो देखिए पी पर वेलोसिटी का डायरेक्शन ये था, यहाँ पे तो वेलोसिटी जीरो हो ही गई भाई। पहले क्या हो रहा है ना कि देखिए वेलोसिटी पॉजिटिव है, स्लोप पॉजिटिव है, यहाँ जीरो तो ऐसे जाके ऐसे आया, फिर यहाँ पे नेगेटिव है तो नेगेटिव हो गई, देखिए वेलोसिटी ये रही, फिर यहाँ पे वेलोसिटी जीरो हो गई, फिर यहाँ पर एस, एस पर फिर वेलोसिटी जीरो हो गई, पी क्यू आर एस, फिर वेलोसिटी, ये यही डिस्कस करना है। तो यहाँ पे तो ए ऐसे रहा होगा ना, ए इधर, ए इधर। अब ये घटना शुरू हो गई है, अब इसके बाद घटना शुरू हो गई तो अब ए इधर रहा होगा। तो एक्चुअली पी से क्यू से आर में तो ए नेगेटिव है, तो पी से क्यू से आर में ए नेगेटिव है, और आर से एस, आर से एस में क्या है, पॉजिटिव है। तो ध्यान रखना नेगेटिव कहाँ है, at which point is the acceleration negative, negative कहाँ होगा बताइए, पी क्यू पी क्यू, पी क्यू पे नेगेटिव होगा, ठीक है। आर पे अगर आपसे पूछा जाए तो आर पे क्या होगा, देखिए आर के बाद वेलोसिटी का देखिए स्लोप यहाँ पे लगातार घटने लग गया है, स्लोप जैसे ही घटने लग गया इसका मतलब उसने डायरेक्शन चेंज कर लिया। देखिए यहाँ तक तो स्लोप बढ़ रहा है लेकिन इसके तुरंत बाद घट रहा है, तो बताइए आर पॉइंट पर वो उसने अपना चेंज किया है, क्योंकि आर पॉइंट से पहले तक ऐसा था तो आर पे हम कुछ भी डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक, आर पे डिस्कस नहीं करेंगे कि पॉजिटिव होगा कि नेगेटिव होगा, क्योंकि आर से जस्ट पहले लेफ्ट में और इसके तुरंत बाद राइट में, तो आर पे डिस्कस नहीं होगा, ठीक है, आर पे डिस्कस नहीं होगा। यही हाल पी का होगा, तो यहाँ पे केवल क्यू पॉइंट का आंसर करेंगे, तो क्यू पर ए बताइए नेगेटिव होगा, तो at which at which point is the acceleration negative, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, क्यू नेगेटिव। इसी तरीके से यहाँ पे एस पे डिस्कस करेंगे तो एस पे डायरेक्शन पॉजिटिव है, तो at which point acceleration is positive, क्या आंसर हो जाएगा, एस, ठीक है, एस हो जाएगा। अब at each point state whether speed is increasing decreasing, वो तो स्लोप देख के बता ही दोगे, वो तो बता ही दोगे। बताइए क्यू पर, क्यू का स्लोप यहाँ देखिए, स्लोप तुरंत क्या कर रहा है, कम हो रहा है, तो पी पर स्पीड घट रही होगी, कुछ है ही नहीं, कुछ है ही नहीं। बताइए आर पे, बताइए आर पे तो अपना डायरेक्शन चेंज कर रहा है, आर पे तो अपना डायरेक्शन चेंज कर रहा है, तो देखो आर से पहले स्पीड क्या कर रही है, बढ़ रही होगी, क्यों ए इधर है, और इसके बाद घट रही होगी, तो अब आर से पहले, आर से पहले घटेगी, आर से पहले सॉरी बढ़ेगी, बढ़ेगी और आर के बाद घटेगी, क्यों देखो इससे पहले स्लो बढ़ता आ रहा है और उसके बाद घटता जा रहा है, कुछ है ही नहीं। क्यू पे तो उसने डायरेक्शन ऑफ मोशन चेंज किया है, तो कोई बात ही नहीं करोगे, तो यहाँ पे क्या होगा भाई, यहाँ पे घट घटते घटते जीरो फिर बढ़ेगी, तो यही सब बोलना होता है, यही सब एक्सप्लेन भी करना होता है कि भाई क्यू पे वेलोसिटी जीरो हो रही है तो इससे पहले वेलोसिटी घट रही होगी, इसके बाद बढ़ रही होगी, ये डिस्कस करना होता है, ठीक है, क्लियर। चलिए जरा देखिए, फिर देखिए question, which of the following X T graph is not possible. इसका भी कॉन्सेप्ट देख लीजिए, जैसे ये क्वेश्चन एनसीईआरटी वगैरह सब में दिया रहता है, कई बार एग्जाम में आया है। जरा इसके कुछ पॉइंट्स होते हैं और मैं क्वेश्चन से इसको एक्सप्लेन भी करना चाहता हूँ। तो देखिए जैसे इनमें आता है कि कौन सा ग्राफ पॉसिबल है, कौन सा ग्राफ पॉसिबल नहीं है। तो देखिए इसको कैसे देखते हैं हम आपको बताते हैं, अपने आप समझ में आ जाएगा। जैसे एक ग्राफ इसमें और नहीं बनाया है, वो ही मैं बना देता हूँ, और नहीं बनाया है, जैसे ये मैं बना देता हूँ, चलो जैसे ये ग्राफ होता, ये ये होता, देखो ये भी पॉसिबल नहीं है क्योंकि टाइम कभी नेगेटिव नहीं हो सकता, इसमें इधर क्या हो जाएगा, टाइम नेगेटिव नहीं पॉसिबल है, ठीक है, तो ये भी पॉसिबल नहीं है। तो एक और नहीं मैंने बनाया था, इसमें प्लीज़ बना लेना, इसको मैं फर्स्ट कह देता हूँ, इसको मैं सेकंड कह देता हूँ, इसको थर्ड कह दो, इसको फोर्थ कह दो, इसको फिफ्थ कह दो, ये भी बना लेना। तो टाइम नेगेटिव नहीं हो सकता, तो आप स्टेटमेंट लिख दीजिए time can not be negative. अगर कोई भी ग्राफ, काइनेमेटिक ग्राफ या कोई भी physics में ऐसा ग्राफ है जिसमें टाइम नेगेटिव है, वो ग्राफ पॉसिबल ही नहीं हो सकता। तो दिस इज नॉट पॉसिबल। तो हम यहाँ पे ये लिखते हैं पहला point, time can not be negative, time can not be negative. Clear. अब ये देखिए ये पॉसिबल है कि नहीं है, मैं समझाता हूँ। अगर आप एक लाइन ये लेते हैं, देखो आप कहेंगे सर हम कैसे सोचेंगे, यार हम एक्सप्लेन कर रहे हैं, उसके बाद आपको सोचना हंड्रेड परसेंट आ जाएगा। तो देखिए अब अगर मैंने ये लाइन ये खींच दी, तो मान लो टी इक्वल टू मान लो जो भी है टी नॉट है, तो t equal to T naught पर ध्यान से देखिए पार्टिकल की पोजीशन कई सारी है। एक्स वन भी उसकी एक पोजीशन है, एक्स टू भी एक पोजीशन है और एक्स थ्री भी एक पोजीशन है। एक बात बताइए, क्या एक ही टाइम पर, एक ही टाइम पर, जैसे एक ही टाइम पर क्या एक पार्टिकल तीन तीन जगह हो सकता है? नहीं हो सकता यार, एक टाइम पर तो एक ही जगह होगा। हाँ, एक ही पोजीशन पर अलग अलग टाइम में हो सकता है। इसको ऐसे समझ, जैसे मैं यहाँ हूँ तो आप मुझे इस समय भी देख लो तब भी यही हूँ, मैं चला और फिर थोड़ी देर बाद फिर यही हूँ, फिर चला, फिर मैं यहीं आ गया। मतलब अलग अलग टाइम पर एक पोजीशन तो हो सकती है, लेकिन एक ही टाइम पर डिफरेंट पोजीशन नहीं हो सकती। भाई अगर आपको अभी मैं पढ़ा रहा हूँ और कोई कहे कि इस समय सर को हमने काका काकादेव में देखा है, तो वो हंड्रेड परसेंट झूठ बोल रहा है, क्यों एक टाइम पर तो मैं यहीं होऊंगा, तो एक टाइम पर पार्टिकल की दो पोजीशन या दो से ज़्यादा पोजीशन नहीं हो सकती, या एक टाइम पर पार्टिकल की एक ही पोजीशन होगी। तो ये भी लिख देता हूँ, एक टाइम पर पार्टिकल की, पार्टिकल की बहुत अच्छा पॉइंट है, पोजीशन एक ही होगी। लिख लीजिए, एक टाइम पर पार्टिकल की पोजीशन एक ही होगी, एक टाइम पर पोजीशन एक से ज़्यादा नहीं हो सकती, तो ये भी पॉसिबल नहीं है। अब इस पर आ जाइए जरा, जैसे इस देखिए आप कहीं भी लाइन खींच लो तो पोजीशन एक टाइम, जैसे टी वन है तो पोजीशन एक ही आ रही है, इससे ज़्यादा ही नहीं रही। यहाँ पे टी टू टाइम है तब भी यहाँ एक ही पोजीशन है, मान लो एक्स टू। यहाँ पे ये टी थ्री का टाइम है तब भी पोजीशन एक ही है, एक ही पोजीशन है, ठीक। लेकिन लेकिन ठीक है, तो ये ग्राफ पॉसिबल है, कोई दिक्कत ही नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, कोई दिक्कत, एक टाइम पे एक पोजीशन है। पर जैसे मान लो इस पोजीशन पर, इस पोजीशन पर, जैसे ये है, इसको तो हटा दूं, समझ में आई गया। पर जैसे ये था जैसे ये पोजीशन है तो ये पोजीशन जो x है, ये जो पोजीशन है मान लो x1, तो x1 की पोजीशन कई बार आई है, देखो कई बार। यहाँ पे t1 के समय पर भी x1 की पोजीशन है, t2 के समय पर भी x1 की पोजीशन है, और यहाँ पे t3 के टाइम पर भी x1 की पोजीशन है। तो एक पोजीशन कई कई बार आई है, तो ये तो पॉसिबल है। तो एक पोजीशन कई टाइम पे हो सकती है, लेकिन ये पॉसिबल नहीं है। फिर देख लीजिए एक बार ये, क्योंकि एक टाइम पर वो कई पोजीशन पर नहीं हो सकता, एक टाइम पर कई पोजीशन पर नहीं हो सकता, लेकिन एक पोजीशन पर कई बार हो सकता है। ये बात क्लियर है, ठीक है। इसमें आ जाइए, तो ये भी देखिए, ये भी पॉसिबल नहीं होगा, क्योंकि टी नॉट के समय पर ही या टी नॉट के समय पर वो एक्स वन पे भी दिखा रहा है और एक्स टू पर भी दिखा रहा है, विच इज नॉट पॉसिबल. ये भी संभव नहीं है, ये भी संभव नहीं है। इसमें आ जाइए, ये भी ग्राफ पॉसिबल नहीं होता है, इसमें भी पॉइंट लिख देता हूं मैं, क्यों पॉसिबल नहीं होता है ये आपको मैं समझा देता हूं। ये भी ग्राफ पॉसिबल नहीं होता है, इसलिए पॉसिबल नहीं होता है। देखिए यार, मान लो टाइम, जैसे आपको हम समझाते हैं, जैसे अगर आपने यहाँ पर टाइम ले लिया तो ग्राफ आप कोई भी बना रहे हैं, कोई भी, चाहे पार्टिकल खड़ा है चाहे चल रहा है, पर यार ऐसा तो हो ही नहीं सकता ना, उछल के तो जा ही नहीं सकता ना, मतलब टाइम को स्किप नहीं कर सकता। ऐसा कैसे हो सकता है कि किसी ग्राफ में डेल्टा टी गायब हो जाए, गायब हो जाए, ये तो पॉसिबल नहीं है ना। तो अगर टाइम किसी एक्सिस पर दिया है तो वहां पर ग्राफ कभी भी गायब नहीं हो सकता, सीधे सीधे ये समझ लो, या ग्राफ डिसकंटिन्यूअस नहीं हो सकता, ठीक है। तो अगर टाइम दिया X T graph can not be discontinuous, तो आप तीसरा पॉइंट ये लिख दीजिए इसमें, एक्स टी या वी टी जो भी ग्राफ आ जाए, टाइम के साथ कभी भी ग्राफ डिसकंटिन्यूअस नहीं हो सकता है, टाइम के साथ ग्राफ कभी भी डिसकंटिन्यूअस नहीं हो सकता है। तो X T graph can not be discontinuous, X T graph कभी भी डिसकंटिन्यूअस नहीं हो सकता, डिसकंटिन्यूअस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, ये सब क्वेश्चंस आपको कुछ कॉन्सेप्ट सिखाने के लिए मैं करा रहा हूं, हर क्वेश्चन में कोई ना कोई कॉन्सेप्ट है। इसमें देखिए क्या कॉन्सेप्ट है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। For given X T graph find, X T graph दिया हुआ है x equal to T square, find average velocity during the time of motion. Motion कहाँ तक है, दो सेकंड तक डिस्कस करना आपको। तो एवरेज वेलोसिटी तो क्या आ जाती थी बताइए, कॉर्ड का स्लोप आ जाती थी, वो तो तुरंत निकल आएगी, तुरंत निकल आएगा बताइए। V average slope of chord Slope of chord of X T graph, X T graph के स्लोप, तो बताइए वी एवरेज इक्वल टू, अब बताइए कॉर्ड का स्लोप क्या होगा, कॉर्ड का स्लोप आ जाएगा सीधे दिस अपॉन दिस, तो ये आ जाएगा थीटा पूरा। तो बताइए कितना होगा, बताइए ये कितना होगा, यहाँ से फोर दिया हुआ है और ये कितना है दो सेकंड, तो ये सीधे सीधे आ जाएगा फोर बाई टू बराबर दो मीटर पर सेकंड। दूसरे पार्ट में पूछा है the time at which instantaneous velocity is equal to the average velocity over the first two second. इस कॉन्सेप्ट को मैं जरा अलग से डिस्कस करना चाहता हूं, जरा देखिए पीछे वाले पेज पे देखिए, देखिए बहुत ध्यान से देखना, अच्छा कॉन्सेप्ट है, पहले डिस्कस कर लो। जैसे ये एक्सटी ग्राफ दिया हुआ, ध्यान से देखना, ये एक्सटी ग्राफ, तो देखिए इस तरह का एक्सटी ग्राफ है, तो यहाँ पे एवरेज वेलोसिटी ये हो जाएगी, किसके बराबर होगी बताइए, एवरेज वेलोसिटी जीरो से टी नॉट तक, तो V average zero to T naught ये किसके बराबर हो जाएगी बताइए, टेन थीटा के बराबर आ जाएगी, कोई दिक्कत नहीं इसमें। अगर ध्यान से देखिए इस पॉइंट को देखिए, एक टेंजेंट ऐसी बनाइए जो कॉर्ड के पैरेलल हो, प्लीज बहुत ध्यान से देखना, एक ऐसी टेंजेंट आप इस पर सोचिए जो कॉर्ड के पैरेलल हो। तो देखिए इस पॉइंट पे शायद, शायद क्या, इस पॉइंट का टेंजेंट, इस पॉइंट का टेंजेंट देखिए यहाँ पर ये एंगल भी मान लो थीटा ही होगा, क्यों इसके पैरेलल है। तो बताइए पी पॉइंट पर, पी पॉइंट पर मैं आपसे पूछूं इंस्टेंटेनियस स्पीड, तो बताइए v instantaneous एट पी, बताइए वो भी क्या टेन थीटा के बराबर आएगी। और ये दोनों बताइए तो पी पॉइंट की इंस्टेंटेनियस स्पीड क्या ओ से ए की एवरेज स्पीड के बराबर होगी? बिल्कुल होगी, क्योंकि जो एवरेज स्पीड इसकी होगी वो कॉर्ड के स्लोप के बराबर होगी और वो पी पॉइंट की इंस्टेंटेनियस स्पीड के बराबर होगी। हाँ, अगर उसके बाद कोई पॉइंट लेते ऐसे ये लेते तो यहाँ पे ऐसा नहीं होता, क्यों यहाँ पे स्लोप घट गया और यहाँ पे स्लोप क्या बताइए ज़्यादा है, तो ये नहीं होता बराबर। ले जैसे अगर यहाँ पे तीन पॉइंट होते ए पी और ये मान लो क्यू होता, ए चलो वो भी दिया है तो उसको मैं हटा देता हूँ, कुछ और ले लेता हूँ, बी ले लेता हूँ। तो बताइए अगर आपसे पूछा जाता कि एवरेज वेलोसिटी किस पॉइंट की इंस्टेंटेनियस स्पीड के बराबर है, तो ए पी क्यू, तो पी आंसर होता, क्योंकि पी पॉइंट पर इंस्टेंटेनियस स्पीड वही आएगी जो इस कॉर्ड का स्लोप आएगा या कॉर्ड की एवरेज वेलोसिटी आएगी या ओ से बी में एवरेज वेलोसिटी आएगी। ठीक है, एकदम इस तरह से करते हैं। तो कभी भी इस तरह के सवाल मिले कि किस पॉइंट की इंस्टेंटेनियस स्पीड को एवरेज वेलोसिटी के बराबर है, तो उस इंटरवल की एवरेज वेलोसिटी मतलब कॉर्ड का स्लोप हम देखते हैं किस पॉइंट के टेंजेंट के स्लोप के बराबर होगा। बहुत ही बेहतरीन पॉइंट है, अपने शब्दों में लिख लीजिए इसको। ठीक है, अभी मैं लिखा भी दूंगा, एक और अभी डायग्राम बना रहा हूं, देखो अगर मान लीजिए ग्राफ ऐसा होता, खुद बताओगे, देखो अब अपने आप खुद बताओगे अपने आप, इधर टाइम होता, इधर एक्स होता, ग्राफ ये होता। तो देखिए यहाँ पे एवरेज वेलोसिटी इसके इस स्लोप के बराबर आती, बिल्कुल आती, कोई दिक्कत नहीं, थीटा के बराबर आती। अब यहाँ पे देखिए कुछ पॉइंट्स हैं, अब देखो अपने आप देख लो, अगर आपको ये बताना है, बताइए वो पॉइंट आइडेंटिफाई करो जिसमें ये ओ है और ये ए है, कि ओ ए की एवरेज वेलोसिटी के बराबर आ जाए, ठीक है, टी नॉट है ये, तो V average O to A किसके बराबर आएगा बताइए, टेन थीटा के बराबर आएगा। अब वो पॉइंट इसमें से आइडेंटिफाई करो जिस पॉइंट की इंस्टेंटेनियस स्पीड एवरेज वेलोसिटी के बराबर आ जाए ओ से ए में या जीरो से टी नॉट में। तो देखो अपने आप आपको वो देखना पड़ेगा जो इसके स्लोप के बराबर आ जाए। तो शायद ये पॉइंट देखो आ रहा होगा यहाँ पर, ये पॉइंट ऐसे देखना ही पड़ता है यार। तो ये अगर पॉइंट पी है तो पी की इंस्टेंटेनियस स्पीड ओ से ए की एवरेज वेलोसिटी के बराबर आ जाएगी। तो बताइए इसका भी स्लोप थीटा ही आएगा, एंगल थीटा ही आएगा। तो वी पी बताइए इक्वल टू किसके बराबर आ जाएगा, टेन थीटा। तो V P equal to V average O to A, ठीक हो गया। तो जिस पॉइंट पर कॉर्ड का स्लोप और टेंजेंट का स्लोप बराबर होता है उस पॉइंट की इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी उस इंटरवल की एवरेज वेलोसिटी के बराबर होती है। शब्दों में लिख लीजिए अपना में, क्लियर हो गई, ठीक है। अब चलिए क्वेश्चन था, अब इसमें था, अब देखिए इसमें क्या आई, अब देखिए अब आपको लग ही रहा होगा, वैसे तो वन सेकंड दिखाया पर इससे कोई मतलब नहीं है। अगर इस पॉइंट पे मैं लगभग टेंजेंट ड्रॉ कर दूं, अब क्लियर हो गया, तो उसका भी स्लोप क्या होगा, थीटा ही होगा। हालांकि वो हमें फाइंड आउट करना पड़ जाएगा। अब एक्स टी ग्राफ ये दिया हुआ था आपको, देखिए एक्स टी ग्राफ दिया हुआ था, तो एक्स टी ग्राफ दिया है तो बताइए D X by D T कर लेंगे, D x by D T कितना आ जाएगा, टू टी। इसको किसके बराबर कर देंगे, वी एवरेज के बराबर, भाई वी एवरेज के बराबर कर देंगे। और वी एवरेज है कितना, टू, अभी फाइंड आउट किया है, तो बताइए to T equal to two आ जाएगा, तो यहाँ से T equal to one second आ गया। तो वन सेकेंड पर instantaneous speed is equal to average velocity from zero to two second, that is V instantaneous at t equal to one second is equal to V average t equal to zero to t equal to two second. तो जीरो से टू सेकेंड की average velocity t equal to one second की इंस्टेंटेनियस स्पीड के बराबर है। क्लियर हो गया फंडा। ये सब क्वेश्चंस एग्जाम में आते रहते हैं, अच्छे से देख लीजिए। कुछ चीज़ें यार क्वेश्चंस के थ्रू ही क्लियर होती हैं, तो ये कुछ क्वेश्चंस ऐसे थे जिनके थ्रू मुझे आपके कुछ कॉन्सेप्ट बेहतरीन तरीके से क्लियर करने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें देखिए फॉर एक्स टी ग्राफ, ये एक्स टी ग्राफ दिया हुआ है, क्वेश्चन क्या है वो लिखा नहीं है, अभी लिख देता हूँ। Find the average velocity, find the average velocity कहाँ से कहाँ तक, zero to two second, second है टू सेकेंड टू फोर सेकेंड, और थर्ड है फोर सेकेंड टू सेवन सेकेंड। अपने आप कर दोगे, एकदम आसान है। बताइए जीरो से दो सेकंड में, अब देखिए एवरेज वेलोसिटी आपको फाइंड आउट करनी है फ्रॉम द ग्राफ, तो आपको हर जगह क्या देखना होगा, कॉर्ड का स्लोप, क्यों एक्स टी ग्राफ दिया हुआ है। तो जीरो से दो सेकंड में यही टेंजेंट होगी, यही कॉर्ड होगी। तो बताइए पहले का आंसर क्या आ जाएगा, एक लाइन के सवाल है पहले का, बताइए V average zero to two second, बताइए सीधे सीधे कॉर्ड का स्लोप वो आ जाएगा दिस अपॉन दिस, बताइए कितना है टेन, तो ये आ जाएगा टेन बाई टू बराबर फाइव मीटर पर सेकेंड, एकदम आसान। फिर उसके बाद है टू टू फोर सेकेंड, अब दो से चार सेकेंड, दो से चार सेकेंड कॉर्ड का स्लोप ये देखिए, तो ये नेगेटिव आएगा, क्यों एंगल यहाँ से लेना होता है, इधर वाला एंगल लेना होता है, तो ये नेगेटिव कर देंगे इसको, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा बताइए सेकंड, इसका आंसर बताइए, V average two second to four second बराबर। अब देखिए ये क्या आ जाएगा बताइए, ये आ जाएगा दिस अपॉन दिस आ जाएगा, ये आ जाएगा वन एट्टी माइनस थीटा, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, क्योंकि टेन ए फाइव है, और ये टू आ जाएगा, तो ये आ जाएगा माइनस लिख देंगे इसको, minus five by two equal to minus two point five metre per second, ठीक है। फिर है फोर सेकेंड टू सेवन, अब फोर से सेवन देखिए ये है, सेवन सेकेंड ये और फोर ये है। अब बताइए ये फोर ये सेवन, बताइए अब कॉर्ड का स्लोप देखना है, तो कॉर्ड का स्लोप आप देखेंगे तो फोर पे ये है और यहाँ सेवन पे ये है, तो सीधे ही इसका स्लोप देख लेंगे आप, इसका इसका देख लेंगे, इसको देख लीजिए, ठीक है। वैसे एंगल तो आप यहीं से लेंगे हमेशा, एंगल तो ये थीटा लेंगे, ठीक है, ये थीटा डैश लेंगे तो ये हो जाएगा वन एट्टी माइनस थीटा डैश, तो वो नेगेटिव आ जाएगा फिर से। अब आप इसको देख लीजिए कितना होगा, देखिए ये फाइव होगा, फाइव ये होगा और ये भी फाइव होगा, ठीक है, तो टेन ये हो गया। इधर देखिए ये कितना है वन, इधर कितना है टू, तो ये कितना है बताइए three, delta T equal to कितना है थ्री, ठीक। तो इसका जो थर्ड का आंसर हो जाएगा ये Equal to this upon this, तो माइनस लगा लो क्योंकि वो नेगेटिव है, क्यों एंगल ये लेना होता है, तो ये कितना टेन, तो minus ten divided by three metre per second. This is your answer. एकदम आसान, कुछ है ही नहीं, कुछ है ही नहीं, ठीक है, कुछ है ही नहीं, एकदम आसान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, काफ़ी फेमस क्वेश्चन है, एनसीईआरटी में दिया हुआ है, ठीक है, एनसीईआरटी में दिया हुआ है। The XT graph for two boys A and B going from their school O to their homes P and Q respect respectively are shown in figure. देखिए ये स्कूल है ओ, ये स्कूल है, और एक का घर ये है और एक का घर ये है। तो बताइए इसमें कुछ ऐसी बातें पूछी गई हैं, मुझे पता है पहले से ही। तो बताइए स्कूल के पास कौन है? पी पास में, ऑब्वियसली ये तो क्या है बताइए, एक्स पी है, और ये यहाँ से क्या बताइए, एक्स क्यू है। तो पास कौन है? पी। ऐसी छोटी छोटी बातें पूछी है, एनसीईआरटी का सवाल है तो कठिन कहाँ होंगे भाई। ये क्वेश्चन इस बात का है कि जिसको बच्चों को ग्राफ रीड करना ही नहीं आता है, वो ग्राफ देख के ही घबरा जाएंगे, एक लाइन ऐसी एक लाइन ऐसी, इसमें क्या बोले भाई, इतने में ही घबरा जाते हैं। ठीक है, देखिए choose the correct options, option या options. A with respect to B, इसको बता चुका हूं, A with respect to B पढ़ते हैं तो ए, तो इसका मतलब ए बी से lives lives B with respect to A, इसमें ऑप्शन रह गया है ए लिव्स, इसको मैं लिख देता हूं पूरा, lives closer, A lives closer to school, to school than B A, ये बताना। तो पास कौन रहता है, ए रहता है कि बी रहता है? A with respect to B lives closer to school than B with respect to A. तो बताइए ये सही है गलत है? ये सही है, क्योंकि अच्छा इस ग्राफ में भी दिया था, ग्राफ दिया नहीं, ये ए के लिए ग्राफ दिया है बच्चों, ये बी के लिए। तो ये ए के लिए है, तो ए ये स्कूल है और ये पी, ये ए का घर है, तो घर देखो यहाँ आ गया, जैसे ए चला, देखो ऐसे सोचो ए चला तो ए इस रास्ते से चल रहा है और बी यहाँ से चल रहा है, ठीक है। अब जरा समझ में आएगा तुमको, ठीक है। तो बताइए ए को कहाँ पहुंचना है, पी पर, और बी को कहाँ पहुंचना है, क्यू पर। तो पास कौन है स्कूल के, पास कौन है स्कूल के? ऑब्वियसली पी पास है, ए पास है, तो इसको आप पी, पी इसका घर है तो इसको आप ए कह दो, एक्स ए कह दो, ये एक्स है, इसको आप एक्स बी कहो, एक्स बी को, ठीक है, क्योंकि ये पोजीशन पी घर है, ये ए का घर है, इसको आप लिख सकते हो ए का घर, ए का घर, और ये है बी का घर, ठीक है, ये बी का घर है। अब क्लियर हो जाएगा आपको एकदम। ये स्कूल है, दोनों का स्कूल यही है, तो स्कूल के पास कौन है, ऑब्वियसली ए और बी दूर है, तो ये सही हो गया। अब कह रहा है ए मतलब बी के रेस्पेक्ट में start from school earlier than B, तो पहले कौन शुरू करता है, देखिए या टी इक्वल टू जीरो पे देखिए, और ये टी इक्वल टू कोई टी नॉट रहा होगा, तो चलना ए ने शुरू कर दिया, वो टी इक्वल टू जीरो पे ही चल देता है यहां से ए, और जब के बी कब चलता है T equal to T naught पर। तो ऐसे मान लो, ऐसे सोचिए कि आपका स्कूल है, आ, जैसे हम यहाँ रहते हैं और स्कूल इस डायरेक्शन में, और हमारा दोस्त आगे रहता है और स्कूल उधर ही डायरेक्शन में, तो हम पहले चले, हम पहले चले, ये हम पहले चले क्यों, स्कूल हमसे पास है और ये बाद में चला है, ठीक है। लेकिन इसकी स्पीड देखिए ज़्यादा भी क्लियर होगा। तो बताइए उस स्टेटमेंट के हिसाब से A start from school earlier than B, तो ए ऑब्वियसली पहले स्टार्ट कर देता है और बी बाद में चलता है, तो ये भी सही है। अच्छा, A with respect to B walk walks faster than B, तो अब स्लो फास्ट के लिए क्या देखेंगे बताइए, आप देखेंगे किसका स्लोप ज़्यादा है, तो बताइए अगर आप ए का देखेंगे तो dx by D T tan theta होगा, इसका क्या होगा टेन थीटा टू होगा, तो वेलोसिटी स्लोप के बराबर होगी, तो बी का स्लोप ऑब्वियसली ज़्यादा है, तो इसकी स्पीड क्या होगी ज़्यादा होगी, इसकी स्पीड क्या होगी कम होगी, तो A walks faster than B ये गलत हो जाएगा, ठीक, क्योंकि फास्ट कौन मूव कर रहा है, बी मूव फास्ट कर रहा है, क्लियर हो गया, क्यों इसका स्लोप ज़्यादा है। डी में आइए, A and B reach home at same और डिफरेंट टाइम, बताइए घर दोनों सेम टाइम पे पहुंचते हैं अलग अलग। देखिए अगर ध्यान से एक देखिए स्कूल से चले, स्कूल से चले, अब ये यहां पर पहुंच गया, ये पहुंच गया T naught dash, T naught dash पे कौन पहुंचा, देखिए ये ए पहुंच गया और उसी समय बी पहुंच गया, तो दोनों एक ही समय पर पहुंच गए, तो इसका आंसर कौन सा आ जाएगा, सेम हो जाएगा, सेम, ये गलत हो जाएगा। तो सेम टाइम पर पहुंच गए, ग्राफ से रीड करिए, टी नॉट डैश पर ये अपने घर में और टी नॉट डैश पर ये भी अपने घर में, दोनों सेम टाइम पर अपने घर में। हाँ स्कूल पे अलग अलग टाइम पे चले, ये बाद में चला और ये पहले चला, ठीक। आखिरी देखिए, A with respect to B overtakes on the road one twice, तो देखिए यार इस समय पर दोनों की पोजीशन एक है, देखिए इस समय पर, इस समय पर टी पे दोनों की पोजीशन एक है, तो यहाँ पे बी क्या करता है, इसको ओवरटेक करता है, तो ये वन इसका सही ऑप्शन हो जाएगा, एक बार ओवरटेक कर रहा है। आप देखिए यहाँ पे इस टी इक्वल टू टी पर दोनों की पोजीशन सेम है, तो ओवरटेक उसने एक बार किया इसको, क्लियर। तो अब देखिए ये मैंने पोजीशन टाइम ग्राफ के बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन जितने भी पॉसिबल होते हैं या किसी एग्जाम में आए सब डिस्कस कर दिए, इतनी प्रैक्टिस करो और एक्स टी ग्राफ यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब मैं आगे पढ़ाऊंगा आपको वेलोसिटी टाइम ग्राफ, ठीक है। चलिए पढ़ाई करते रहो।